दोस्तों Microsoft ने अड्मिट कर लिया है कि जून 2020 के अंदर जो उन्होंने Microsoft Windows 10 की security updates रिलीज की थी उसके अंदर bugs मजूद हैं वो properly काम नहीं कर रहे हैं जिसके होगा से अक्सर यूजर को computer restart का issue आता है और अक्सर के पास यह वाली screen सामने आया थी है कि यूर PC ran into a problem and need to restart. We are just collecting some error info and then we will restart for you. यह जब problem आता है तो इंसान को पता नहीं चलता कि उसके system के अंदर हुआ क्या है सम्टाइम तो वो यही समझता है कि कोई hardware problem आ गया है लेकिन दोस्तों यह last time जब देखा गया है कि जो June 2020 की security update जो के Microsoft ने कहा कि यह आपके जो vulnerabilities के कोई issue है जो security के issues थे Windows 10 के अंदर के exploit हो जाती थी hack हो जाती थी कुछ issues ऐसे मजूद थे उनको fix करने के लिए उन्होंने यह security update दी थी लेकिन इसको install करने के बाद user को मजीद problem का सामना करना पड़ गया है Microsoft का यह कहना था कि जून 2020 की जो update है जो के kb4557957 जो के version 2004 के लिए थी और kb4560960 जो के 1909 और 1903 के लिए थी यह दोनों release की गई और इनका main मकसद यही था कि जो vulnerabilities हैं जो flaws है security के flaws हैं उनको fix किया जाए लेकिन इनका कुछ conflict आया जो system की local security authorities होती है उनके साथ जिसकी वजह से basically जो local security authorities होती है वो user की जो authentication का system है system के ओपर locally उसको manage करती है उनके साथ इसका conflict आया जिसकी वजह से यह win login की जो service है उसको crash कर देती और system बार बार restart होता था कुछ लोगों के पास जो मैंने आपको पहले screen दिखाई है वह वाली screen आ रही थी और कुछ लोगों के पास इस तरह का message आता था कि आपका system एक minute के अंदर restart हो जाएगा दोनों ही सूर्टों के अंदर दोनों ही सूर्टों के अंदर सिर्फ और सिर्फ इसका link उसी update के साथ है जो के जून 2020 की security update थी दोस्तों अभी तक Microsoft ने इसको accept करते हुए काया कि इसका solution जो है यह आपको 14 जुलाई तक मिल जाएगा जो नई update आएगी उसके अंदर इसको fix कर दिया जाएगा control panel में जाके अन इंस्टाल प्रोग्राम के ओपर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको अपके जितने भी अपडेट्स इंस्टाल हुई हैं वो नजर आ जाएगी इसमें वह वह बले अपडेट्स जो आपने latest इंस्टाल की है जून के यह जो आपको नजर आ रहा है कि भी 4597957 जो के 10 जून की अपडेट है इसको आप अन इंस्टाल कर लें तो आपका सिस्टम का रीबूट का इशू रिजॉल्व हो जाएगा अगर आप इसको अन इंस्टाल नहीं करना चाहते हैं किसी सर्वर बगार पर अगर आपका यह पैच इंस्टाल हो चुका है तो आपको 14 जि लाइक की दिए और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब निकिया तो सब्सक्राइब कर लिजिए और दोस्तों सब्सक्राइब करना ना मुलिए तैंक यू अरिमाच